Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 16 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, फिट इंडिया फ्रीडम रन का आयोजन कब से कब तक होगा? ऑप्शंस है 12 अगस्त से 12 सितंबर, 10 सितंबर से 10 अक्टूबर, 15 अगस्त से 2 अक्टूबर या 20 अगस्त से 2 अक्टूबर। तो 15 अगस्त से 2 अक्टूबर के बीच फिट इंडिया फ्रीडम रन का आयोजन किया जाएगा। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। खेल मंत्रालय ने 15 अगस्त से 2 अक्टूबर 2020 तक सबसे बड़ी देशव्यापी दौड़ फिट इंडिया फ्रीडम रन का आयोजन किया है। खेल मंत्री किरण रिजिजू ने इस मेगा इवेंट की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अरुणोदय योजना शुरू की है? ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, कर्नाटका, असम या गोवा। तो असम राज्य सरकार ने अरुणोदय योजना शुरू की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी असम सही है। इस योजना से लगभग 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने का उद्देश्य है। ये योजना असम में सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभ वाली योजना होगी। असम की बात करें तो असम की राजधानी दिसपुर है। असम के चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल हैं और, और गवर्नर जगदीश मुखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वदेशी रॉकेट इंजन बनाने की क्षमता वाली पहली भारतीय निजी कंपनी कौन बन गई है? ऑप्शंस हैं स्काई रूट, स्काई मार्क्स, एसएमसीके या राइजर। तो Hyderabad based sky route aerospace स्वदेशी रॉकेट इंजन बनाने की क्षमता वाली पहली भारतीय निजी कंपनी बन गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए स्काई रूट सही है। इन्होंने अपने अपर इंजन जिसका नाम रमन है, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पैट्रियट्स डे मनाया है? ऑप्शंस हैं मणिपुर, वेस्ट बंगाल, गोवा या कर्नाटका। तो मणिपुर में 13 अगस्त 2020 को अठारह सौ इक्यानवे के एंग्लो मणिपुरी युद्ध की याद में पैट्रियट्स डे मनाया जा रहा है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए मणिपुर सही है। ये पैट्रियट्स डे युद्ध के दौरान कई मणिपुरियों ने राज्य की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए अपने जीवन का बलिदान दिया था, इसी के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गश्ती पोत को हाल ही में लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस हैं सार्थक, चक्र, विकास या विशाल। तो सार्थक गश्ती पोत को हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सार्थक सही है। इसे 13 अगस्त 2020 को लॉन्च किया गया है। ये भारतीय तटरक्षक बल के लिए एक अपतटीय गश्ती पोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सीईओ ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है? ऑप्शंस हैं विशेष कुमार, गगन अरोड़ा, आदित्य कांत या जगदीश मेनन। तो गगन अरोड़ा ने हाल ही में सीईओ ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है। Gagan Arora Vertex Global Services के सीईओ और स्ट्रेटजिक ग्रोथ लीडर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर स्वर्गीय अरुण जेटली और सुषमा स्वराज के नाम से दो ओवरब्रिज बनाया गया है? ऑप्शंस हैं गुजरात, हरियाणा, न्यू दिल्ली या राजस्थान। तो गुजरात के अहमदाबाद शहर में दो ओवरब्रिज का नाम स्वर्गीय अरुण जेटली और सुषमा स्वराज के नाम पर रखा गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए गुजरात सही है। शहर के रानीप क्षेत्र में रेलवे ओवरब्रिज को आत्मनिर्भर गुजरात रेलवे फ्लाईओवर ब्रिज के नाम से जाना जाता है। बता दूं कि सुषमा स्वराज और अरुण जेटली दोनों बीजेपी के दिग्गज नेता रह चुके हैं और इन दोनों की ही मृत्यु 2019 में हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉरा मार्श ने हाल ही में सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, ये किस देश की खिलाड़ी हैं? ऑप्शन हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड या साउथ अफ्रीका। तो इंग्लैंड की पूर्व ऑलराउंडर लॉरा मार्श ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी इंग्लैंड सही है। इन्होंने अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में 9 टेस्ट, 130 वनडे और 67 टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं, जिसमें सभी प्रारूपों में मिलाकर इन्होंने 1588 रन बनाए हैं और 217 विकेट लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने महानिदेशक नौसेना संचालन के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शंस हैं दिनेश के त्रिपाठी, अरुण कुमार जैन, अनिल कुमार चावला या आर हरि कुमार। तो दिनेश के त्रिपाठी जी ने हाल ही में महानिदेशक नौसेना संचालन के रूप में पदभार ग्रहण किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। इसमें और ऑप्शंस की बात करें तो Atul Kumar Jain flag officer commanding in chief हैं ईस्टर्न नेवल कमांड के। Anil Kumar Chawla flag officer commanding in chief हैं साउथर्न नेवल कमांड के। और R Hari Kumar chief in integrated defence staff हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 11 अगस्त, 12 अगस्त, 13 अगस्त या 14 अगस्त। तो वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे हर वर्ष 13 अगस्त को मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। ये दिवस अंगदान के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है और लोगों को मृत्यु के बाद अंगदान करने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.